टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अफगानिस्तान की टीम ने चमतकार कर दिया और श्टलिया को हरा कर अपना बदला लिया तो उसके बाद तालिबान के कमांडर का बड़ा बयान सामने आया है तालिबान के कमांडर ने और श्टलिया का मजाक उड़ाते हुए पाकिस्तान को उड़ाया है तो आखिरकार तालीबान के कमांडर हिबतुला अखंदुजादा ने क्या बोला है आईए चले दिखाते हैं उनके बयान का पुरा वीडियो लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा दोस्तों टीट वर्ल्ड कप में पहले बल्ले बाजी करने उतरे अफगनिस्तान की टीम औस्टलिया के खिलाब तो उन्होंने 148 रन बनाए और इसके बाद ला जवाब गेंद बाजी करते वह अफगनिस्तान ने इस मुकाबले को 21 रनों से अपनी नाम किया नवीन उलहग ने तीन विकेट लेकर अफगनिस्तान की जीत सुन इस्चित कर दी अफगनिस्तान की इस जीत के बाद दुनिया भर में ऑशलियाई टीम का जमकर मजाक उडाया जा रहा है और इसी बिच अफगनिस्तान में जो तालीबानी सरकार है उसके कमांदर का बड़ा बयान सामने आया है जी हाँ थोड़ा अजीब है हिप्तुल्ला अगंदुजादा ने बड़ा बयान दे डाला है। अब हमारी टीम ने उनको उनकी आवकाद दिखा दी है। हमारा पडोसी मुल्क पाकिस्तान भी हमारा बहुत मजाक उडाया करता था। और अब ये समय है कि वो सबसे घटिया टीमों में से एक माना जाता है। अफगानिस्तान क्रिकेट के लिए बहुत सुनहरा दिन है। रासिद खान और उनके सभी खिलाडियों के लिए मेरी तरफ से बहुत सारी बधाईया। हमारे क्रिकेट खेलने वाले लड़कों के अंदर बहुत काबिलियत है। मुझे पुरा भरोसा है वो T20 World Cup भी जीत कराएंगे। दोस्तो तालिबान के कमांडर ने तो बड़ा बयान दिया है। उन्होंने अफगानिस्तान की टीम की जहां तारीब किये तो वहीं औस्टलिया का जमकर मजाग भी उड़ाया है। लेकिन उससे भी बड़ी बात। तालिबान के कमांडर ने पाकिस्तान का भी जमकर मजाग उड़ाया है। तो आपको क्या लगता है क्या अफगानिस्तान की टीम इस बार का T20 World Cup जीतेगी या फिर ये World Cup हमारे नाम होने वाला है। आप अपनी राय हमें नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी हिसांदार खबरों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बलकुल न भूलिएगा धन्यवाद।